पिंपल्स यानी कि मुहासे मुहासे क्यों निकलते हैं? टीनेजर में हार्मोन के बदलने से पिंपल्स होते हैं। शुरुआत में छोटे छोटे दाने निकलते हैं, फिर अधिक उभार वाले हो जाते हैं। अगर इनको छेड़ते रहें, दबाते रहें तो इनमें पस बन जाती है तथा फेस पर निशान बन जाते हैं। पिंपल्स धूल मिट्टी के कारण, गंदगी के कारण भी हो जाते हैं। चाय, कॉफ़ी आदि अधिक पीने से, फास्ट फ़ूड, फ्राइड चीज़ें खाने से भी कील मुहासे हो जाते हैं। यह मानसिक दबाव, मानसिक तनाव या त्वचा के इन्फेक्शन से भी कील मुहासे हो जाते हैं। इनका उपाय क्या है? अब घरेलू उपाय बताते हैं। एक चम्मच बेकिंग पाउडर को पानी में पेस्ट बना करके मुहासों पर लगाएँ और पाँच दस मिनट बाद फिर इनको धो दें। इससे काफ़ी लाभ मिलता है। लहसुन को घिसकर फिर उसे लोग पिंपल्स पर लगाते हैं, इससे भी लाभ मिलता है। चंदन का पेस्ट बना करके पिंपल्स पर लगाते हैं तो उनसे भी लाभ मिलता है। गुरु फार्मा का सिली फेस पैक लगाने से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। आप एलोवेरा का गुद्दा लेकर उसे पेस्ट की तरह बना करके कील मुहासों पर, पिंपल्स पर लगाने से बड़ी राहत मिलती है। हल्दी और शहद मिलाकर उसका पेस्ट बनाएँ और पिंडी का पिंडिकाओं पर यानी कि पिंपल्स पर लगाएँ, इससे भी काफ़ी जल्दी आराम मिलता है। और बेसन को गुलाब जल में तथा नींबू के रस में पेस्ट बनाकर लगाने से आराम हो जाता है और पिंपल्स ठीक हो जाते हैं। ये बाहरी उपाय हैं। अंदर खाने के लिए आप गुरु फार्मेसी का रक्त शोधी लेकर के आप अपना खून साफ़ कर सकते हैं। खदीरा रिष्ट आप लें, खदीरा रिष्ट लेने से भी आपके खाल, चेहरे का कलर और त्वचा के रोग ठीक हो जाते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।